नमस्कार जोहार अदाब आप जानेंगे खबर पूरे संथाल प्रगनासे सुभा से बजार में सनाठा पसर रहा बस इस्टेन में एक भी बसों का परिचाला नहीं हुआ परदर्शन कारियों ने खुले हुए शॉपिंग मौल वो दुकानों को बंद करा दिया पेट्रोल पम में भी ताला लटका रहा रेलवे इस्टेशन पर बंद समर्थों ने इंजन पर खड़े होकर नारेवाजी की रेल रोकने के आरोप में नगर थाना की पुलिश ने जामुमों, राजत, कंग्रेस, बसपा और CPIM के 50 नेताओर करकरताओं को गिरापतार कर लिया तीन बजे को सभी को छोड़ दिया गया दुमका में 60 काटून नकली सराब बरामद 5 गिरापतार जर्मुंडी के अनुमंडल पुलिस पतादिकारी उमेश कुमार ने मंगलवार को बताया की पुलिस अधिक्चक को हजडिया के रास्ते नकली सराब की तसकेरी किये जाने के समद में मिली सुचना के मद्दे नजर उनके नत्यतों में टीम गठित कर शोमबार की रात रामगर मोर पर छापे मारी कर एक कार से दो काटून और पिकप वहन से अन्ठावन काटून नकली सराब बरामद किया गया उन्होंने बताया कि नकली सराब तसकेरी के आरोप में जितंदर परसाद यादब गोविंद सागूपता अजय कुमार सिंग सतिस सर्मा को वहान चारक अजमत खान को गिरफतार कर सराब तसकेरों के गिरोग को उद्वेधन किया गया और उन्हें आरोप करकर उसे गिरफता को में भी रहा बंदी को लेकर सुवसही बिबिन राजनितिक दलों के कारेकरता परमुक चौक चौराहों को जाम कर परदर्शन करना सुरू कर दिया जाम की वज़े से कई परमुक मार्गों पर वहानों की लंबी लाइन लगी रही सामती पूर्वक परदर्शन की वज़े स साम बाइक सवार तीन अपराधियों ने बाइक से देवगा लोट रहे मोहिन अली को गोली मार कर और 5000 रुपया लुट लिया वही इसके दो अन्य दोस्तों से भी 500 रुपया चिल लिया गोली से लगे युवक के जांग में गोली लगी सुचना मिलेपा पुलिश ने जखमी य देवगर में महागडवन्दन वो बिजेपी के समर्थक आपश में लड़े इसान बिरोधी बील को लेकर मंगलवार को भारत बंद दर्म्यान देवगर में बिजेपी और महागडवन्दन के नेताओं में नोकजोक और टकड़ाओं की स्थिति पैदा होगी बंदकेदो रा जीस पर था गुमान वो खलियान में करते रहे काम भारत बंद स्वत इस पूर्त नहीं था किसान के नाम पर आंदोलन करने का दंब भरा गया एक दिन पहले मसाल जुलूस निकला गया मंगलवार की सुबद जब बंद का दिन आया तो देवगर में बंद असर हिन रहा बाब भारत बंद का देवगर जीले में मिला जुला सर दिखा गया बंद समर्तों ने जगा जगा पर सड़क पर परदर्शन किया इस दोरान मदूपूर में डालमिया घूप के पास एनज बंद समर्तों को ने जाम कर दिया बंद के कारण लंबी दूरी की बसे नहीं चली सड़क पर आम दिनों की तुला में वहानों की आवजा ही कुछ कम रही अधिकांस दुकाने भी बंद रखी गई थी खबर गोड़ा से गोड़ा के कुर्मन गाओं में बनेगा अतरिक्त पूल सयुक्त सचिव ने बताया गोड़ा हस्डिया रेल लाइन में गोड़ा सदर अस्चल के कुर्मन गाउं के लोगों की मांग पर अत्रिक्त रेलपूल की समती राज सरकार की और से गठीत विशेश तक्निकी जाज टीम ने दे दिया राजिके परिवन विभाग के सयुक्त सचिव ब्रजंद्रे हैमरों की अगवाई बाली तक्निकी जाज टीम ने मंगलवार को कुर्मन गाउं का निरक्चन कर अस्थान्य ग्रामिनों से बाचीत की और सभी पहलूँ पर विचार के बाद चार सदिशे टीम ने कुर्मन सहीत द स्पोर्टेन इलेवन रायल वो मनोरंजन कलब ने जीते मैच जीला क्रिकेट एसोसेशन के तत्वधान में बी डिविजन लीग परतिवगता मंगलवार को जारी रही मंगलवार को परतिवगता के तिसरे दिन चाह लीग मैच खेले गे जो तीन अलग-अलग मैदान पर खेल चापे मारी में 440 लीटर देशी सराब बरामत और दो गिरपतार जीला उत्पाद विभाग और पुलिस के चापे मारी में मंगलवार को बड़ी सफालता हाथ लगी उत्पाद अधिक चक अउधेश शिंग सब इंस्पेक्टर मनोज कुमार के नतित्तु में जहां पोडिया एक ओटो से बरामत किया जीले में उत्पाद विभाग और पुलिस की ओर से लगातर अवेस सराब कारोबार के बिरूद छपे मारी अभ्यान चला जा रहा है बिते सबता ही पोडिया हाट के हर्यारी जेंगल में उत्पाद विभाग ने मीनी सराब फेक्टरी का भंड़ा प मारात हत्या कर दी गई मामा के घरवालों पर नसिला पदात किला कर हत्या का आरोप लगाया गया है सरक पर उत्री विपक्ची पाटिया बंद का मिला जुला असर किरिसी बिल की बिरोत में शबी विपक्ची पाठियां की और से मंगलवार को आहूत भारत बंद का जामताड़ा में मिश्रित असर दिखा सुभा दस बश्ते बश्ते बंद समर्थक सणक पर उतरते गए अलग अलग टोली में बजार बंद करवाते देखे गए खबर पाकूर से पाकूर में भारत बंद का मिला जुला रहा असर किसान आंदोलोन के समर्थान में मंगलवार को पाकूर में भारत बंद का सांतिव पून और मिला जुला असर रहा सुबह सही बिभिन्य राजनितिक दलों के नेताओं ने ब्योशाहिक पर्तिष्टानों को बंद करवाया हलांकी दोपहर के बाद धीरे धीरे सभी पर्तिष्टान खूलने लगया और वाहनों का आवा गमन सुचारू रूप से चलने लगा धान खरीद के लिए हावी हो रहे हैं बिचोलिये पाकूर जीले में सरकारी अस्तर पर धान की खरीदारी सुरू नहीं होने के कारण किसान बैचन है धान कराय केंद्रों में धान की खरीदा अब सुरू होगी इसकी अभी तक कोई सुचना भी नहीं मिली है विभाग का कहना है कि धान की खरिद्धरी सिक्र सुरू हो जाएगी विभाग के अधिकारी वाकी बची अपचारिकता पूरी करने के बाद कर रहे हैं इधर किसान धान बेचने की तयारी कर चुके जहारखन में 24 गंटे में कोरोना से एक भी मौत नहीं एकसव विरासी नए पोजोटीव केश मिले जहारखन में जहां कम लोग कोरोना संक्रमित पाए जा रहे हैं वहीं पूराने मरीज तेजी से स्वस्त्वी हो रहे है इस्तिति यह है कि राजी के साथ जिलो में अब 2020 से कम मरीज ही अब संकर्मित हैं इसमें से गिरिडी, गोड़ा, पाकूर, शेमडेगा, लातेहार, जामताडा तथा कोडर्मा सहित हैं पूरे राजी की बात करें तो 17-33 मरीज अभी संकर्मित हैं राजी में सबसे अधिक 768 तथा पूरवी शुमब में 260 मरीज अभी कुर्ना संकर्मित पाए गये हैं हम रोज ऐसे ही नियूज लाते रहेंगे यदि आपने अभी तक किली नियूज को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो पहले फटाफट सब्सक्राइब कर लें साथी बेल आइगन को दबा दें ताकि कोई अपडेट मिस ना हो